देखिए, और शिम्ला डिस्टिक में हम जो अपनी प्रेपरेशन्स करते हैं, वो सीजन पर अधारित होती है डिफरेंट डिफरेंट सीजन्स के हमारे डिस्टिक में, कैपिटल में डिफरेंट चैलेंजिज रहते हैं और इसी के दिरिस्टिक जैसे कि आपने पहले समर सीजन था फिर उसके बाद बड़ा ही डिफिकल्ट और चैलेंजिंग हमारा जो था वो रेनी सीजन रहा और अब विंटर सीजन है, तो विंटर सीजन में हमने ट्रैफिक को सुचारू करने के लिए और जो हमारे आमजन टूरिस्ट सबकी सुरक्षा के लिए एक प्रॉपर एडिक्वेट प्लैन जो है वो बनाया है अब ही क्रिस्मिस और इस दौरान पिछले दस तीनों के मैं आपसे बात करूं तो शिमला में हमारे एक ही बेरियर से शोगी बेरियर से लगवग एक लाग साथ हजार गाडियों का आवगमन हुआ है और उसमें 55,000 से 60,000 गाड़ियां जो हैं वो tourist vehicles रही हैं और ये number increase हो रहा है इस दोरान जो हमारे traffic संचालन को लेकरके हमने one minute traffic plan को activate किया है और काफी हद तक हम उसमें सफल भी हुए है उस activation की बज़ा से हमारे शहर की जो रोजमर्रा की जिन्देगी है वो प्रॉपरली सुचारू रूप से चल रही है आप सबने witness किया है और इसके अतरिक्त 100% tourist जो है वो शिमला को टच कर रहा है तो ये एक successful मैं execution और preparation of plan की आप से बात कर सकता हूँ इसके अतरिक्त हमारा पूरा शहर जो है वो cctv से connected है सारे barriers जो है वो cctv monitored है 87 locations पे जो है हमारे cctv operationalize हुए है सो master control room के जरिये हम traffic का संचालन भी देख रहे हैं सुरक्षा भी देख रहे हैं और इस बार winter carnival भी एक initiative है प्रदेश सरकार की तरफ से तो उसमें भी जो है proper और balance तरिके से जो है हर चीज को जो है हम execute कर रहे हैं सुरक्षा का भी ध्यान रख रहे हैं traffic भी संचालित कर रहे है नवर्ष के उपलक्षे में जो है जैसे कि हम हर वर्ष जानते हैं कि बहुत भारी संक्या में लोग जो है आसपास के draining state से जो है शिमला आते हैं to enjoy with their families तो इसकी दूस्टिक जो है हमने पूरी preparation की है सुरक्षा का भी ध्यान रखा है traffic को भी हम पूरा संचालित कर रहे हैं और हमारा ये प्रयास है कि जो भी लोग यहां पर आएं वो अपना जो journey complete करने के बाद सुरक्षित होकर जाएं मेरा अगर सभी लोगों से यह रहेगा कि यातायत नेमों का पालन करें अनसेसरी adventure ना करें और पुलिस साप की facilitator की तरह सही होगी की तरह आपके साथ शिमला पुल करते हैं और साथ साथ में यह भी सुझाओ देते हैं कि हिल्स की जो driving होती है वो जो इसके accidents होते हैं बड़े fatal accidents होते हैं तो drive safe, आप safely चलें और अपना भी ध्यान रखें और जो सड़क पेरनेया लोग जो चल रहे हैं उनका भी ध्यान रखें तो I am sure कि हम इस पूरे plan को अच से execute कर पाएंगे